इस बार पितृ पक्ष की शुरुआत 17 सितंबर से भाद्रपद पूर्णिमा से हो रही है। इस दौरान पितरों की उपस्थिति के कुछ संकेतों के बारे में जाना जा सकता है। अगर पितर आपके आसपास है तो आपको कुछ संकेत मिलने लगते हैं, जिन्हें जानना बहुत जरूरी है। तो आइए जानते हैं क्या है वे संकेत। नंबर वन, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि पितर आपके आसपास है तो घर में पीपल का पौधा निकला दिख सकता है। इससे मालूम होता है कि पितर आपसे नाराज है। इसलिए पितृ पक्ष में पितरों के नाम से तर्पण जरूर करें और गरीबों को अन्न का दान करें। ऐसा करने से पितर आपसे खुश होंगे और पितृ दोष से भी छुटकारा मिलेगा। नंबर टू, वहीं घर में लगी हरी भरी तुलसी का सूख जाना भी पितरों की उपस्थिति और नाराजगी का संकेत होता है। इससे पता लगता है कि पितर आपसे नाराज है। इसके लिए पितृ पक्ष के दौरान 16 दिनों तक उनके नाम से खाना निकाले और जल तर्पण करें। इससे पितृ दोष से छुटकारा मिल सकता है। नंबर थ्री, बता दें कि अगर घर में लाल चींटियां निकलती दिखाई दे तो यह भी पितरों की उपस्थिति का संकेत होता है। लाल चींटियों के निकलने से रास्ते का पता करें और वहां आटा डालें। इससे पितरों को शांति मिलेगी। अगर आप इन्हें बाहर करना चाहते हैं तो मारे नहीं, किसी और तरीके से इन्हें हटाएं। नंबर फोर, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर पितृ पक्ष के दौरान घर में अचानक से काला कुत्ता आता है तो ये भी पितरों की उपस्थिति का संकेत होता है। इसका अर्थ है कि पितर आपसे खुश है। काला कुत्ता पितरों का संदेश सूचक माना जाता है। इसका यह मतलब हो सकता है कि पितर आपके लिए कोई शुभ संदेश लेकर आए हैं। धन्यवाद।